नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका इस नई वीडियो में दोस्तों आज हम आपको बताने वाले है दिल्ली पुलिस इस ट्यूटिव का ओनलाइन फॉर्म कैसे भरेंगे स्टेप बाई स्टेप पूरी जानकारी देंगे सिलेक्शन प्रोसीदर भी आपको बताएंगे और साथ चार्टिंग से लेके इंट तक चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों सब्सक्राइले मैं आपको बताओं आपको दिल्ली पुलिस का फॉर्म आया है वहां पी देख सकते हैं यहां पे आपको पूरी जानकारी सब्सक्रे सब कुछ मिल जाएगा मैं आप दूसरी वेबसाइट है नमबर वन वेबसाइट बहुत ही फेमस वेबसाइट सरकारी जिजल डॉट कॉम लेकिन दूसको एक चीज़ का रहाना में पर रखिएगा जब भी सरकाइधर खुलिएगा यह लोगों पे चानल लिए अगर आपके मुबाइल लैप्टॉप कहीं भ सब्सक्राइट होगी कोई फीस नहीं है एक जुलाई 2020 से कल्कुलिट होगी जोगी 18-25 साल है उमर की बात करें पोस्त की बात करें तो टोटल इसमें 5846 पोस्त है जोगी मेल की 4902 है फीमेल की 94 यह कैटेग्री वाइस डिटेल्स ही होई है जिसको गयाद देख सकते हैं है एक सो सतार एक सोपैसेट है लेकिन अगर फीमेल की बात करें फीमेल में सी के हैट 155 दी गई है चैसी तो पचासी है दोड़ आज देख सकते हैं कि दोड़ है जिसको की पुरुष को 6 मिनट और महिलाव को 8 मिनट में कंप्लेट करना है तो चलिए दोस्तों हम सीज़ा चलते है फॉर्म पर अपलाई करने में और हम सीज़ा आपको वैले एक स्लेवस भी दिखा देते हैं फिर हम चलते ही देखिए यहां पे आपको डारेक साथ पर देख सकते हैं इस बार जो फोटो उन्होंने मांगी है दिली पुलिस में वह फोटो आपकी तीन महिने से ज्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए और साथ ही साथ इसमें जो एक बड़ी चीज़ की है फोटो पे आपका नाम और फोटो खिच्वानी की डेट जो है प आपको लगानी बहुत जरूरी करते हैं तो दोस्तों बता दूं पहले जिन लोगों ने अभी तक रेजिट्रेशन नहीं गिया पहली पर रहे हैं उनको यहां से निया रेजिट्रेशन करना पड़ेगा जो लोग और उसकी वीडियो हमने अपने इसमें लिंक में दे दूआ कि निया रेजिट्रेशन कैसे करते हैं उनको फॉर्म कैसे बढ़ना है उसको मैं आपको दिखाता हूं पहले आपको अपना मोडिफाई रेजिट्रेशन करना है मैं भी करके दिखाता हूं आपको क्लिक करके आगे बढ़नाएं वज़कर हूं सब्सक्राइब तो पहले सेव कीज़ेगा अगर कुछ चेंड़ेस नहीं गया तो नेक्स कड़के आगे बढ़िए तो जैसे आप आगे बढ़ेंगे जैसे आप फोटो को अप्टना आगे जैसे मैंने कुछ दूनों पहले फॉर्म बढ़ा था तो मेरी फोटो भी तीन महिने से ज्यादा पु करके आगे बढ़ना सेव कर देता हूं तो दोस्तों वाफिस हम अपने डैस बोल कर चुछ है सबसे पहले आपको करना है कि अगर आपने अप्लाई कर दिया तो आपको मॉडिफाई रिच्टेशन नहीं होगा आपको अप्लाई करते है जैसे यह पूछ रहा है कि आपकर क्य पूछ रहा है अगर कुछ है आपको छोड़ दीजेगा क्योंकि आपको पता है कोबिट चल ला है इस नॉम्बर से दिसंबर की भी जिसकी परिक्षा होनी इस वीच आप जहां रहेंगे वही एक्जामनेशन सेंटर को चूज कीजएगा उसके बद अगर आपका है तो कीजिए नहीं तो नो कर दीजिए फिरम दोस्तों सीदा नीचे चलते हैं यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पूछ रहा है अगर आपको वेटेंग मिलेगा तो दोस्तों सीदा हम चलते हैं इसमें आपको बोर्ड का नाम देना है आपको आपके सब्जेक्ट से वह देना है अगर आपको देना है दोस्तों सीदा नीचे चलता है आपको जहां देना है यहां पर आपको क्लिक करना है यहां पर आपको प्रिवियू करना है और अच्छी तरीके से चेक करना है कोई भी डिटेयर्स कर्रेक्शन है बाद में कोई भी कर लीजे अब आपको लगता सब कुसे है तो यहां सम्मिट कर दीजे चलिए दोस्तों को सम्मिट करता हूं सब्विप्ड करने के बाद आपको वापिस आना है जो निकाल लीजे क्योंकि चलान की जर्य है October penet के 17,30. अगर जो लोग ऑनलाइन पेहमेंट करना चाते हैं यहादे पेहमेंट कीजिए下去 सब्सक्राइब सब्सक्राइब अप्लिकेशन इस्टेटर भी आप टाइम टू टाइम या पिछट कर सकते हैं तो दोस्तों उम्हीद है आपको यह हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो की डिस्क्रिक्शन में सारी लिंक हम ने दे रखे इंक्लूडिंग रिइस्टेशन का भी तो दोस्तों अगर किसी व्रकार के सवाल हो तो कमेंट जरूर कीजेगा तब तक लिए नमस्कार धन्यवाद